हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्मार्ट नौकरी चैनल में। और इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे बिहार इलेक्शन को लेकर आखिरकार फाइनल रिजल्ट आ चुका है। जी हाँ, और जो अटकलें लगाई जा रही थी कि तेजस्वी यादव एक बार फिर से सत्ता में वापस आ सकते हैं साठगांठ को लेकर, लेकिन यहाँ पर उनकी सारी रणनीति फेल होते हुए नजर आ रही है, क्योंकि बीजेपी की तरफ से अब सीएम, जी हाँ, यानी नीतीश कुमार बनेंगे और डिप्टी सीएम को लेकर जो अटकलें लगाई जा रही थी वो भी जो है क्लियर हो चुकी है, क्योंकि डिप्टी सीएम होंगे सुशील कुमार मोदी। तो चलिए हम जानते हैं इस खबर को। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही ट्विटर हैंडल पे इस खबर को जो है लाइव किया गया, उसके बाद से लोगों की क्या प्रतिक्रिया रही, यानी जनता क्या चाहती है, आज हम आपको दिखाएंगे इस वीडियो के अंदर। तो आप इस वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा और अपनी राय जरूर बताइए कि आपको लगता है कि डिप्टी सीएम के पद के लिए सुशील कुमार मोदी सही है या नहीं। फिलहाल हम बात कर लेते हैं ट्विटर हैंडल पे जो नए ट्वीट्स आए हैं, जनता ने जो ट्वीट्स किए हैं वो देख लेते हैं। देखिए आप यहाँ पे आज दावा पेश करेंगे, कल शपथ ग्रहण, सातवीं बार नीतीश का शपथ ग्रहण होगा, एनडीए के विधायक दल के नेता हैं, चुन चुके हैं। तो उसके नीचे देखिए जैसे ही ये ट्वीट जो है आया उसके बाद से लोगों का क्या प्रतिक्रिया आई देख सकते हैं। If Bihar wanted to see Nitish Kumar CM and Sushil Modi becoming as V CM again, we would have given JDU the most seats, so when the defeat legislator like Nitish become a minister. तो यहाँ पे देखिए इनको कांग्रेचुलेशन किया गया है। दूसरे ट्वीट में आप देख सकते हैं यहाँ पे आरके जी ने क्या किया है, फिर से सुशील मोदी जैसे नालायक को उप मुख्यमंत्री बनाया गया जो कभी इलेक्शन तक नहीं लड़ा। ये ट्विटर हैंडल पे है। जी हाँ दोस्तों, इतने लोग मेहनत करते हैं सुशील मोदी को मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री बनाने के लिए और नीतीश को मुख्यमंत्री बनाने के लिए। तो यहाँ पे इनका गुस्सा साफ देखा जा सकता है, इन्होंने जो है पूरी तरह से, आ, सबको टैग करते हुए ये बात कही है अपनी। चलिए हम और ट्वीट्स देख लेते हैं यहाँ के। तो यहाँ पे देखिए खेरवाल जो है शिशिर यादव ने लिखा है, ये फैसला तो एक तारीख से बिहार की जनता पर थोपना होगा, क्योंकि बिहार की जनता अगर नीतीश जी को फिर से सीएम बनाना चाहती है तो उनको सबसे ज़्यादा सीट्स, ना कि सबसे कम सीट्स देती। दूसरी तरफ डॉक्टर कमल किशोर सिंह लिखते हैं, डिप्टी सीएम नहीं, नीतीश के तलवा चार सीएम। अब की भाजपा को गंगा लाभ करा के ही दम लेंगे। अब की बार तो लोग इस उम्मीद पर वोट किए कि इस सीएम और डिप्टी सीएम से मुक्ति मिलेगी, लेकिन भाजपा बैसाखी छोड़ने को तैयार नहीं। चलिए कुछ और नए ट्वीट्स देख सकते हैं। यहाँ पर रॉकी सिंह राजपूत लिखते हैं, मैंने कहा ना कुछ डिप्टी सीएम नहीं जाना चाहिए, किसी के पास सुशील मोदी के अलावा, नहीं तो बवाल मच जाता। मजाक है क्या, इतने साल से खूंटा गाड़ के बैठे हैं, भले ही तीन परसेंट से ज़्यादा लोग आज तक पर पसंद नहीं किया हो इनको, लेकिन कुछ हो कि डिप्टी सीएम यही बनेंगे। तो ये राजनीति का स्तर है, जब जनता के द्वारा चुने गए लोगों को आप डिप्टी सीएम मुख्यमंत्री के पद पर नहीं काबिज करते और अपनी ही मनमानी करते हैं। देख सकते हैं आप यहाँ पे ट्विटर हैंडल पे लोगों का गुस्सा किस प्रकार फूटा है कि तीन परसेंट से ज्यादा लोग जो इनको पसंद तक नहीं करते सुशील मोदी को, उसके बावजूद ये डिप्टी सीएम बनते बिहार में, जो बीजेपी का चेहरा है, और उन्होंने आज तक कोई शायद इलेक्शन नहीं लड़ा है, जिसको लेकर भी देखिए जनता ने किस प्रकार के ट्वीट हंड्रेड ट्वीट किया है कि इन्होंने आज तक एक चुनाव नहीं लड़ा। लोग कार्यकर्ता जमीनी स्तर पर इतनी मेहनत करते हैं बिहार में मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री पद के लिए, और बनते हैं कौन? वैसे लोग जिन्हें लोग पसंद तक नहीं करते, जो चुनाव तक नहीं लड़ते। तो ये कहीं ना कहीं जो है बिहार की राजनीति में एक बार फिर से जो है हड़कंप मचाने वाली खबर निकल के आ चुकी है। जी हाँ, कल जो है शपथ ग्रहण होने वाला है नीतीश कुमार जी का, जो सातवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री बनेंगे। और लोगों की आशा है कि एक बार जो है बिहार का जो है अब उद्धार होना चाहिए, क्योंकि लंबे समय से बिहार के मुख्यमंत्री हैं। सातवीं बार आप समझ सकते हैं, सातवीं बार अगर किसी राज्य का मुख्यमंत्री का पद संभाल रहे हैं तो कितनी गौरव की बात है उनके लिए। साथ ही उनको इस चुनाव में ये सबक भी मिला कि जनता उनसे काफ़ी ज़्यादा नाखुश है, जिसका सबसे बड़ा जो इफेक्ट पड़ा उनकी सीटों पर पड़ा। जहां सत्तर सीटें होती थी, सत्तर अस्सी सीटें होती थी, वहां पे अब चालीस सीटों पर सिकुड़ कर रह गए नीतीश कुमार जी। तो यहाँ पर पूरी तरह से इस बात को जो है संज्ञान में लेते हुए काम करेंगे आने वाले समय के लिए, बिहार में जरूर उन्नति करेंगे, ताकि जनता जो है एक बार उन पर जो विश्वास खो चुके हैं वो उस विश्वास को वो वापस जो है पा सके। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया, जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपकी क्या राय है, क्या वाकई चुनाव में धांधली हुई थी या नहीं हुई थी? जी हाँ, अपने कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा।